सब्सक्राइब करें हमारा यूट्यूब चैनल टॉप न्यूज नेटवर्क्स, बेल बटन दबाएं और नोटिफिकेशन स्पाएं फिल्मों में एक्टिव थे तो बॉल्वूट की लोगों का उनकी घर आना जाना हुआ करता था और लोग याद भी करते थे लेकिन जब कादर खान फिल्मों से दूर हुए तो लोग भी उनसे दूर होते चले गए सर्फरास का कहना है कि उनके पिता अंतिम समय तक जिस अभी नीता को याद करते रहे वे हैं अमिताब बच्चन दोनों को एक दूसरे से काफी लगाब था और अंत समय तक अमिताब बच्चन उनका फोन पर हाल चाल लेते रहते थे बता दे कादर खान के देहान के बाद गोविन्दा ने कहा था कि कादर खान उनके पिता के समान थे इस पर सर्फरास का कहना है कि अगर गोविन्दा को इतना ही मेरे पिता से स्नेय था तो उन्होंने कभी उनका हाल चाल जानने की कोशिक क्यों नहीं की यहां तक कि पिता के इंतिकाल के बाद भी उन्होंने फोन तक नहीं किया सरफ्रास का आगी कहना है कि मौत के बाद भी मेरे पिता के चेहरे पर उसकान थी बढ़े ही बॉलिवूद के लोगों ने आज कादर खान को बुलाया हो लेकिन उनका काम उन्हें जिन्दा रखेगा वे अपने काम की उज़े से लोगों की दिलों में हमेशा जिन्दा रहेंगे सरफ्रास आगे कहते हैं कि मैं लोगों को आस्वर्स करता हूँ कि उन्हें हम भूलने नहीं देंगे आपकी क्या राय है इस बारे में जरूर बताए हमें कमेंट करके ऐसी और वीडियोज के लिए सब्सक्राइब करी हमारा चैनल टॉप नियूज नेटवोक्स धन्यवाद